Hello everyone, welcome to Star IQ। Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। A very good morning to all of you. दोस्तों, आज 24 मई है और 24 मई 2023 के हरियाणा करंट अफेयर इस पार्टिकुलर वीडियो में हम जानने वाले हैं। आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। कल आपसे एक सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा। एक लिस्ट दे रखी थी, उसको दूसरी लिस्ट के साथ में मैच करना था। तो बहुत आसान था। जैसे मैंने अपने हरियाणा जीके के कई सारे सेशन में आपको बताया ज़रूर होगा नदियाँ पढ़ाते समय कि नाली घग्गर नदी को कहते हैं इधर फतेहाबाद रतिया साइड में, और बेट कहते हैं मारकंडा के बाढ़ के मैदान को। ये दो ऑप्शन के आधार पे क्या पता आप मैच भी कर जाते। जैसे दूसरे का बी यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है, तीसरे का सी दिख रहा है, दोनों में ही दिख रहा है, लेकिन ये दो ऑप्शन कलेक्ट जो है ना रिमूव हो गए। ठीक है, दो ऑप्शन बच गए आपके। अच्छा, बांगर और खादर में से एक बात याद रखना, बांगर मिट्टी पुरानी होती है और खादर नई होती है। बांगर पुरानी होती है मतलब पांचवें का ई ऑप्शन, पांचवें का ई ऑप्शन इसमें है तो इसमें भी, लेकिन वो पहले ही एलिमिनेट हो चुका था। आंसर यहाँ पे सी रह गया आपका। ठीक है, बांगर मिट्टी वैसे हिसार, भिवानी, सिरसा के भाग में भी है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं। अगला सवाल हमारा है कि हाल ही में किस क्षेत्र की विभूतियों को चौधरी देवीलाल गौरव सम्मान से नवाजा गया है। चौधरी देवीलाल गौरव सम्मान से चिकित्सा, शिक्षा और मीडिया, ऑल ऑफ these इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा। मेरी माँ फाउंडेशन के उपाध्यक्ष दिनेश डागर ने बताया कि संस्था के द्वारा भूतपूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल जी की याद में 7 कार्यक्रम किए जा चुके हैं, जिनमें से ये कार्यक्रम 7वां था और इसमें से चिकित्सा, शिक्षा, प्रशासन, समाज सेवा, खेलकूद, मीडिया के अलग अलग विभूतियों को इस सम्मान से सम्मानित किया। सम्मानित जिनको किया उनका नाम है जसन महला, सतपाल दलाल, अजयदीप लाठर, अनुज मिश्रा, विजेंद्र बंसल, शिव कुमार, सुनील बाल्याण, नवीन गौतम, रोबिंद्र नारायण, ऐसे टोटल 150 गणमान्य लोग थे जिनको सम्मानित किया। वैसे मैं बता देता हूं कि ओरिजिनली हरियाणा के अंदर देवीलाल सम्मान जो है ना वो कृषि क्षेत्र का एक सम्मान है। हालांकि इससे रिलेटेड और भी क्षेत्र हैं, जैसे कि अभी आप चिकित्सा, शिक्षा, प्रशासन, समाज सेवा ये भी देख रहे हो। ये जगह जगह पे जब कार्यक्रम होते हैं, ऐसी फाउंडेशन या एनजीओ करवाते हैं, तब ये सम्मान दे दिया करते हैं। लेकिन वैसे आपसे पूछा जाए कि हरियाणा राज्य के अंदर कृषि क्षेत्र में सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है, तो चौधरी देवीलाल सम्मान रहेगा। है तो सिंपल सा सवाल, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, पर आप जरूर याद रखना आप लोग इस बात को। हाल ही में किस जिले की ज्योति सुरेखा वेनेम ने तीरंदाजी विश्व कप स्टेप 1 में प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? तो ज्योति सुरेखा जो है ये रहने वाली है सोनीपत की। ऐसे सवाल काफ़ी ज़रूरी होते हैं, आप प्रीवियस पेपरों में देख चुके हैं, इस आधार पे इनको थोड़ा फोकस करना सवालों पे। स्टेप 1 प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता, ये सोनीपत की है। भारतीय खेल प्राधिकरण के उत्तरी क्षेत्र के अंदर बहालगढ़ सोनीपत के अंदर एक्सेलेंसी सेंटर की तीरंदाजी खिलाड़ी है जिनका नाम है ज्योति सुरेखा। इन्होंने वेनेम ने तुर्की के अंताल्या शहर के अंदर एक तीरंदाजी विश्व कप स्टेज 1 प्रतियोगिता हुई थी, इसमें एशियाई रिकॉर्ड तोड़ते हुए गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने। भारतीय तीरंदाज ने पहले राउंड में 360 में से 353, दूसरे राउंड में 360 में से 360 अंक, कुल 717 नंबर लेके एशियाई रिकॉर्ड बनाया है, जो कि अपने आप में बहुत बहुत बड़ी बात है ये। वैसे ये प्रतियोगिता हुई थी 16 से लेके 23 अप्रैल तक हुई थी, जिसके अंदर विश्व कप स्टेज 1 प्रतियोगिता का आयोजन जिसमें किया गया, ठीक है। अच्छा, ये पहले रिकॉर्ड किसका था? ये पहले 2015 के अंदर सारा लोपेज के कोलंबियाई राष्ट्रीय चयन स्पर्धा का जो है ना रिकॉर्ड था, और उस रिकॉर्ड को इन्होंने, हालांकि ये दूसरा राउंड इनका बहुत अच्छा था, 360/360 नंबर लेना एक बड़ी बात थी अपने आप में। 2021 की रजत पदक विजेता ज्योति सुरेखा ने 72 में से 66 बार सटीक निशाना लगा के 10 अंक लिए। 2015 के अंदर ये रिकॉर्ड था, उस रिकॉर्ड की बराबरी तो खैर इन्होंने कर ही ली है। आंध्र प्रदेश की जो रहने वाली ज्योति सुरेखा हैदराबाद में डीसी है और वह पहले तीरंदाज जिन्होंने सरकार से सीधे डीसी के रूप में जो है ना वो बेसिकली तैनाती प्राप्त की है। मतलब ऐसा कोई नहीं है भारत के अंदर जिन्होंने अभी तक जो तीरंदाजी से डायरेक्ट डीसी कोई बन गया हो, तो ये ज्योति सुरेखा जो है ना तीरंदाजी से डायरेक्ट जो है ना वो डीसी के रूप में बेसिकली इन्होंने तैनाती ली, तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ज़रूर आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है। तो ज्योति सुरेखा वेनेम ने ये सोनीपत के अंदर सेंटर ऑफ एक्सेलेंस की खिलाड़ी है। वैसे मतलब आप इनका जो रहने वाली है ये तो आंध्र प्रदेश की है, लेकिन ये खिलाड़ी हरियाणा के सोनीपत की है, ठीक है। तो करके मैंने इसे हरियाणा जीके में इंक्लूड किया है, ठीक है। तो अपने तो यहाँ पे जो साइंस स्पोर्ट्स सेंटर है ना, आप लोगों को पता होगा हरियाणा के अंदर राई खेल कूद मैदान भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा भारतीय खेल प्राधिकरण जिसको साई कहा करते हैं, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये सोनीपत के बहालगढ़ के अंदर पड़ता है। उत्तरी केंद्र है भारत का ये। और यहाँ पे यहाँ की स्टूडेंट है ये जिनका नाम है ज्योति सुरेखा वेनेम। आपको ज़रूरी इनके नाम से कंफ्यूजन हुआ होगा कि हरियाणा के अंदर तो ऐसे नाम नहीं होते हैं। हाँ, ये तभी नहीं होते क्योंकि आंध्र प्रदेश का है नाम, लेकिन स्टूडेंट अपने यहाँ की है और ये अंताल्या शहर के अंदर खेला है इन्होंने। इनके दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाएगी आपके लिए भी, सीधी डीसी बन गई है या हरियाणा की एकेडमी से कहाँ से पढ़ी हुई है, है कहाँ की, ये सब चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। अच्छा, ये सोनीपत के अंदर पढ़ी है, ये मतलब ज़िले की है, इन the sense ज़िले की स्टूडेंट लिखना चाहिए था तो ज़्यादा ठीक रहता। खैर, आप लोगों को ये बात जरूर याद रखनी है कि सोनीपत जो है ना, सोनीपत के अंदर विधानसभा क्षेत्र कौन से हैं। एक तो देखो सोनीपत खुद ही है, ठीक है ना, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया होगा। सोनीपत एक खरखोदा है, एक राई है, एक गोहाना है, एक गन्नौर है, एक बड़ौदा है। ये तो इसके बहुत इंपॉर्टेंट से विधानसभा क्षेत्र है। लेकिन सोनीपत के अंदर हम लोगों को कुछ और इंटरेस्टिंग बात अगर याद करनी हो जिससे हमारे पेपर में कुछ सवाल ठीक हो सके, तो जिनमें से आपका सबसे पहली बात आती है, यहाँ का एक पर्यटन स्थल बात कर लेते हैं हम लोग, गोहाना। गोहाना का किला, ये ज़रूर आप याद कर लेना, गोहाना का किला। ये गोहाना का किला जो है ना, इसका निर्माण करवाया था पृथ्वीराज चौहान ने। तो ऐसा सवाल आपके पेपर में आ सकता है कि इसका निर्माण किसने करवाया, पृथ्वीराज चौहान ने। एक सोनीपत के अंदर ना अकबरी दरवाज़ा भी है, अकबरी दरवाज़ा, कोई पूछ ले अकबरी दरवाज़ा कहाँ पे है तो आप बता सकते हो। अच्छा, एक चकोर नाम का पर्यटन स्थल भी आपसे कहीं पूछ ले कहाँ पे है तो भी ये सोनीपत का ही बताना है आपको। एक मामा भांजा की मज़ार जो है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मकबरा कह दीजिएगा, मामा भांजा का मकबरा। तो मामा भांजा का मकबरा है, ये भी सोनीपत में, हालांकि ये बहुत पुराना भी हो गया तो आप लोगों को जरूर याद रहेगा। अच्छा, एक यहाँ पे मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल है, आपको याद हो तो, ठीक है ना, मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल है। और ये बना कब था, 1973 के अंदर बना था ये, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हरियाणा का सबसे बड़ा एक इंडोर स्टेडियम है ये। और इसके अलावा जो ना, इसी को स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का दर्जा कब दे दिया गया, 2019 के अंदर इसको स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया, जिसके वीसी आप लोगों को पता होना चाहिए कौन बने हैं, एसएस देसवाल बने हैं, और जिसके चांसलर बने हैं कपिल देव बने हैं, ठीक है ना। अच्छा, हरियाणा में कमला नेहरू स्कूल भी है वैसे, ठीक है ना, कमला नेहरू स्कूल, कमला नेहरू स्कूल सोनीपत के अंदर राई के अंदर ही पड़ता है ये भी। इसकी स्थापना इसे अगले साल ही हुई थी, 1974 के अंदर हुई थी, तो ये बात भी आप याद कर लेना, ठीक है। अच्छा, इस जिले में कोई जवाहर नवोदय विद्यालय है क्या? हाँ है, जवाहर नवोदय विद्यालय। कहाँ पे है सर? जवाहर नवोदय विद्यालय बुटाना के अंदर पड़ता है यहाँ पे, ठीक है, सोनीपत के बुटाना के अंदर है जवाहर नवोदय विद्यालय। अच्छा, इस जिले की एक ब्यूटी और बताता हूँ, एक doctor Bhimrao Ambedkar law university है, ये हरियाणा की पहली लॉ यूनिवर्सिटी है। तो मतलब आपसे पहले पूछा जा सकता है कि हरियाणा की first law university doctor Bhimrao Ambedkar ji, doctor Bhimrao Ambedkar university है, ये सोनीपत के अंदर है। और इसका सेटअप हुआ था 2013 में हुआ था ना, शायद 2013 ही होगा, बाकी हो सकता है मैं स्किप ना कर जाऊँ माइंड से, मुझे 2013 ही याद आया है इंस्टेंट, तो 2013 ही इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। बाकी कई बार थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन भी आ रहा है कि ठीक है, 2013 तो है ही है, 99%, 1% अगर चेंजेस है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ठीक भी कर सकते हो, ठीक है। चलो सर, इसके अलावा यहाँ पे एक सोनीपत की यूनिवर्सिटी की बात चल रही है तो वो दीन बंधु छोटूराम यूनिवर्सिटी भी है, ठीक है ना, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि देखो ये दीन बंधु जो आपकी कॉलेज के रूप में सेटअप हुआ था स्टार्टिंग में, तो ये दीन बंधु छोटूराम ये 1987 के अंदर ना कॉलेज के रूप में सेटअप हुआ था ये, लेकिन इसको यूनिवर्सिटी डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया था 2006 के अंदर दिया था, तो ये भी याद रखना। अच्छा, यहाँ पे केंद्रीय प्लास्टिक नियंत्रण संस्थान भी बनाया गया है, ठीक है ना, plastic control, central plastic control centre है ना, भी है सोनीपत के अंदर ही, तो ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे ना दीनबंधु की एक खास बात बताता हूँ, हरियाणा का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज यही था, ठीक है ना, हरियाणा का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज कोई पूछ लेना तो आपको यही बताना, Deen Bandhu Chhotu Ram science and technology university के नाम से इसको पुकारा जाता है।
भैंसवाल कला आप लोग जानते होंगे सोनीपत का, और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दीपा मलिक और योगेश्वर दत्त यहाँ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अरुण जैमिनी को जानते हो आप लोग? कभी आपने टीवी शो वगैरह देखा हो अरुण जैमिनी, ये एक हास्य कलाकार है, ये भी सोनीपत के ही हैं, अपने सोनीपत गोहाना के हैं जी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा सर, और क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है? हरियाणा की कहो या भारत की पहली कहो अत्याधुनिक आंगनवाड़ी केंद्र, ये हसनपुर के अंदर है। हसनपुर एक आपका इसमें भी पड़ता है, पलवल में भी, जहाँ से यमुना नदी निकलती है, और एक ये भी है, तो इनको भी जरूर याद कर सकते हो। अच्छा, आजकल मोटर व्हीकल की बातें चल रही है, तो भारी वाहन चालक प्रशिक्षण केंद्र जो है, हैवी व्हीकल ट्रेनिंग सेंटर है, वो भी कहाँ पड़ता है? हैवी व्हीकल ट्रेनिंग सेंटर है, ये पड़ता है, ये भी सोनीपत के अंदर ही है आपका, ठीक है, तो ये भी जरूर याद करना। अच्छा, हरियाणा के अंदर जो है ना टूरिज्म यूनिवर्सिटी की अगर बात की जाए ना, तो भी सोनीपत के अंदर ही है। ये मतलब पढ़ाई लिखाई के मामले में बहुत बढ़िया एजुकेशन सिटी तभी तो कहलाता है हरियाणा का, एजुकेशन हब कहलाता है वो रोहतक कहलाता है, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं, आप कहोगे सर सोनीपत में डूब गए। अगला सवाल है कि हाल ही में शुरू किए गए दृश्य योजना का संबंध किससे है? दृश्य योजना का संबंध ड्रोन से है। हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने इस दृश्य योजना की शुरुआत की है और इसका मतलब है कि बेसिकली हरियाणा के अंदर कृषि, बागवानी, फसलों और सुरक्षा के उद्देश्यों के लिए जो ना निगरानी करना। Drone imaging and information services of Haryana limited, इसका पूरा नाम है drone imaging and information services of Haryana limited, ठीक है। Drone imaging and information services of Haryana limited है। ये हरियाणा के अंदर युवाओं को पायलट ड्रोन की ट्रेनिंग भी देगी, जिससे युवाओं को रोजगार भी मिल जाएगा। इसमें startup, warehouse, innovation campus, mobile application development centre, इनकी स्थापना को लिए प्रोत्साहन दिया जाएगा। ड्रोन का ही जमाना आ गया, यूँ समझिएगा। पराली जहाँ पे जलाई जा रही है उसकी निगरानी हो सकेगी। ओवरऑल मतलब जहाँ पे भी अपराध वगैरह हो रहा है कुछ या अवैध खनन हो रहा है, इन सभी की ड्रोन के माध्यम से ही निगरानी की जा सकेगी। हाल ही में कांस में फिल्म फेस्टिवल में हिस्सा लेने वाली पहली हरियाणवी कलाकार कौन है? चलिए आपको होमवर्क दे रहा हूं मैं, कांस फिल्म फेस्टिवल होता क्या है कमेंट में बताओ मुझे, डिटेल से बताओ, इसकी कुछ हिस्ट्री कुछ वगैरह बातें आपको अगर याद है तो बताओ। तो इस सवाल का जो ठीक आंसर है सपना चौधरी, ठीक है ना। खैर आप लोग इनको बहुत अच्छे से जानते ही हो, बिग बॉस से मिल चुकी है इनको बहुत बढ़िया पॉपुलैरिटी। 16 मई को कांस फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत हुई, 26 मई तक ये चलने वाला है। सपना चौधरी इसके अंदर डेब्यू कर रही है। देश भर के अंदर लाखों, खैर इनके फैंस तो है ही है नो डाउट। एक्चुअली चर्चा में इसलिए रही, तुमने इनके कपड़े देख लिए? हाँ देख लिए। 30 किलो का गाउन पहना है इन्होंने, ठीक है ना। ये तो 30 किलो का नहीं लग रहा है, ये 30 किलो का लग रहा है मुझे, ठीक है। अब मुझे ये नहीं पता कि कौन सा 30 किलो का, मैंने तो न्यूज़ में पढ़ा था कि 30 किलो का गाउन पहन के सपना चौधरी ने अपने जलवे बिखेरे। बाप रे बाप, 30 किलो वजन, ये तो मुझे मतलब कुछ 30 किलो का नहीं लग रहा। ये पता नहीं डिज़ाइनर ऐसे क्यों बनाते होंगे ना यार, क्या ही उनको समझ में आती होगी। मतलब ये तो पीछे झाड़ू निकालने वाला काम कर रहा है। तो घर में पूरे में घूम ले तो मुझे लगता है एक बार बढ़िया पोछा लग सकता है। इसको गीला करके लगाना पड़ेगा, इसमें लाइजोल भी डालो तो बढ़िया रहेगा, है ना।
तो लाइजोल या फिनाइल डाल लो तो थोड़ी साफ़ सफाई अच्छी आ जाएगी। <laughs> ठीक है, चलिए जोक्स पार्ट, हंस रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ, बुरा मत मानना भैया, ठीक है। तो मानुषी छिल्लर के बाद में दूसरी हरियाणवी जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे हरियाणा का नाम ऊंचा किया है। क्षेत्र में कांस फिल्म फेस्टिवल में डेब्यू किया था मिस वर्ल्ड मानुषी छिल्लर ने। कलाकार के रूप में पहली जा रही है जिनका नाम है सपना चौधरी, ठीक है। बाकी इसके अंदर सारा अली खान है, मृणाल ठाकुर है और ईशा गुप्ता है, ऐसे एक्ट्रेस भी इसके अंदर शामिल हुई है, ठीक है। चलिए सर, हरियाणा की मशहूर डांसर सपना चौधरी फ्रांस के अंदर चल रहे अंतर्राष्ट्रीय कांस फिल्म फेस्टिवल के अंदर अपना अदा बिखेरी है। हरियाणा के लिए वैसे प्राउड मोमेंट है, मजाक की तो सौ बात है, देखो बहुत इंपॉर्टेंट और प्राउड मोमेंट है कि इन्होंने हरियाणा का नाम बहुत ऊंचा किया है। इस रेड कारपेट के ऊपर इतने सारे लाखों फोटोग्राफर के साथ में आगे आना वाकई एक बड़ी बात है, ठीक है। तो डिज़ाइनिंग और ड्रेस तो खैर एक अलग मुद्दा है, वो तो अच्छा खैर चलता रहता है, लेकिन बहुत बड़ी बात है कि इस प्लेटफॉर्म पे पहुंच पाना वाकई अप्रिशिएबल है और हरियाणा का नाम ऊंचा किया है तो वाकई एक अच्छी बात ही है, है ना। खैर आगे बढ़ते हैं तो इस फिल्म फेस्टिवल के रेड कारपेट पे चलने वाली पहली रीजनल कलाकार बन गई थी ये, ठीक है ना। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब यहाँ रेड कारपेट पे चलना होता है, वॉक किया करना ही होता है, इसमें हिस्सा लेने का मतलब बस इतना ही होता है, ठीक है। चलिए आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि ये जिले हैं, कौन सी सीमा किसके साथ छूते हैं बता देना। मिलता हूँ आप लोगों को कल की क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखना। Stay happy, stay healthy.